स्क्रब टाइफस व स्वाइन फ्लू में राज्य में 46 मरीजों की मौत हो चुकी है। इसके अलावा हेपेटाइटिस-ई ने भी दो मरीजों को अपना शिकार बना लिया है। ये खुलासा प्रदेश स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी ताजा आंकड़ों से हुआ है। विभाग द्वारा जारी इस रिपोर्ट के मुताबिक एक जनवरी से दो नवंबर 2017 तक राज्य में स्क्रब टाइफस के 9130 संदिग्धों के टेस्ट करवाए गए, जिसमें से बारह उनहत्तर मरीज पॉजिटिव पाए गए, जिनमें से 31 मरीज स्क्रब टाइफस बीमारी से दम तोड़ चुके हैं। मृतकों में एक बिलासपुर, दो चंबा, सात कांगड़ा, एक किन्नौर, सात कुल्लू, दो मंडी और ग्यारह शिमला के हैं। इसके अलावा स्वाइन फ्लू की बात करें तो उपरोक्त अवधि के बीच सात सौ अठतीस संदिग्ध मरीजों के टेस्ट करवाए गए हैं, जिनमें से पचहत्तर मरीजों में स्वाइन फ्लू पॉजिटिव पाया गया, जबकि 15 स्वाइन फ्लू से पीड़ितों की मौत हो चुकी है। मृतकों में एक बिलासपुर, एक चंबा, दो HAMIRPUR, छह कांगड़ा, एक कुल्लू, दो शिमला, एक सिरमौर और एक मृतक मंडी का है। इसके अलावा हेपेटाइटिस-ई के अब तक 580 संदिग्धों के टेस्ट करवाए गए हैं, जिनमें से चौरासी पॉजिटिव पाए गए हैं, जिनमें से दो मरीज दम तोड़ चुके हैं। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी इन आंकड़ों में अभी तक डेंगू व हेपेटाइटिस ए के किसी भी मरीज की मौत नहीं हुई है। राज्य में अब तक डेंगू के 2317 संदिग्ध मामलों की टेस्ट करवाए गए हैं, जिनमें से नौ सौ छियानवे मरीजों में डेंगू होने की पुष्टि हुई है। इसके अलावा हेपेटाइटिस ए के 901 संदिग्धों के टेस्ट करवाए गए हैं, जिनमें से दो सौ तिरासी मरीज हेपेटाइटिस ए से पॉजिटिव पाए गए हैं। हालाँकि गनीमत ये रही कि इस, इस रिपोर्ट के मुताबिक डेंगू व हेपेटाइटिस ए के मरीज भी किसी भी मरीज की मौत नहीं हुई। प्रदेश स्वास्थ्य विभाग के डायरेक्टर डॉक्टर बलदेव ने बताया कि स्वाइन फ्लू में बुखार, खांसी, दस्त, उल्टियां तथा सांस लेने में कठिनाई होती है। बुजुर्गों, शुगर तथा दमा के मरीजों में यदि लक्षण हो तो खांसते अथवा छींकते समय वे अपने मुंह पर नाक को रुमाल से ढकें तथा अपनी नाक, आंखों, कान अथवा मुंह को छूने से पहले तथा बाद में अपने हाथों को साबुन से अच्छी तरह धोएं।